हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सभी लोग? एक बार बताओ कमेंट करके, क्या हाल चाल, बढ़िया कि नहीं? और सभी लोग अच्छे से पढ़ रहे हो? और क्या लगता है इस बार तैयारी कैसी है, बोर्ड एग्जाम में कितना नंबर आ जाएगा तुम लोग का? सभी लोग बार कमेंट करके बताना तो थोड़ा देखा जाए ना कि कितने लोग हो जिनका टारगेट है कि यार कम से कम 95 प्लस तो आ जाए। देखो 95 प्लस देखो इसलिए बोला जाता है ना क्योंकि यार देखो सिलेबस तो बहुत कम हो गया है, हद से ज़्यादा सिलेबस कम है। अब अगर 90 प्लस, ठीक है, 90 प्लस 95 प्लस अगर नहीं आएगा परसेंटेज तब तो बेकार है। अगर अच्छे पढ़ने वाले हो तब ना, अगर अच्छे पढ़ने वाले हो तो टारगेट रखना क्या 95 प्लस ही है, उससे कम नहीं। चलो क्लियर है? और कमेंट करके बताना कि किसका कितना टारगेट है, और एग्जैक्ट टारगेट देखो अभी सेट कर लो कि हमें इतना परसेंट लेके आना है, तो ही तुम उसके हिसाब से मेहनत कर पाओगे, नहीं तो फिर मेहनत नहीं करोगे। तो टारगेट सेट करो और जो भी टारगेट है अपने रफ कॉपी में ऊपर लिख दो। लिखोगे तो उतना आएगा, ठीक है, क्योंकि उससे तुम्हें देख के पढ़ने का मन करेगा, और जब लिखोगे दस लोग देखेंगे तुम्हारा मजाक उड़ाएंगे तो और तुमको पढ़ने का मन करेगा। तो जितना भी टारगेट होगा पहले कमेंट बॉक्स में कमेंट करके लिखना, एंड उसके बाद अपनी कॉपी में ऊपर लिख देना। और मैथ में तो टारगेट करना कि यार 96 से ऊपर ही नंबर आए, उससे कम तो नंबर आए ना, क्योंकि देखो बोर्ड एग्जाम में जितना अच्छा नंबर आएगा तुम्हें उतना आगे पढ़ने का मन करेगा और लाइफ में पढ़ाई से तुम्हें करने का मन करेगा। नहीं तो फिर बाकी तुम्हें बहुत लोग मिलेंगे बताने के लिए, समझाने के लिए अलग अलग चीज़ें, ठीक है, तुम्हारे दिमाग में बहुत कुछ घुसाएंगे, हाँ, और तुम उन सब की बात से इम्प्रेस भी हो जाओगे। तो उन सब पे भी बहुत ध्यान मत दो। हम यही कहते हैं हमेशा कि अगर अभी पढ़ रहे हो, अभी अभी स्टूडेंट हो, पढ़ रहे हो, तो पूरा पढ़ाई फोकस पे करो, ठीक है। इसमें बहुत कम मेहनत में तुमको बहुत कुछ मिल जाएगा, बहुत अच्छा मिलेगा, बट ये है कि तुम्हें स्टार्टिंग में बहुत ज़्यादा मेहनत करना पड़ेगा, अभी तुम्हें बहुत टाइम देना पड़ेगा, हाँ, दोस्तों के साथ घूमना फिरना छोड़ना पड़ेगा, समझ रहे हो कि नहीं? चलो तुम लोग ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करेंगे, बस ये है कि तुम लोग बता देना एक बार कमेंट करके, क्लियर है? और आज देखो हम लोग मैथ का जो चैप्टर 6 है जिसका नाम है अवकलज के अनुप्रयोग, उसके मोस्ट इंपॉर्टेंट लघु उत्तरीय जो प्रश्न है उसे करेंगे, ठीक है। और जो जो, जो लघु उत्तरीय प्रश्न है ऐसे तुम्हें एग्जाम में क्वेश्चन मिलेंगे, ऐसे सिंपल सिंपल क्वेश्चन रहेंगे। ये जान लो तुम्हारे बोर्ड एग्जाम में लगभग 80% जो क्वेश्चन होते हैं बहुत ईजी आते हैं, ऐसा नहीं कठिन कठिन क्वेश्चन आते हैं। 80% 90% क्वेश्चन बहुत ईजी होते हैं, उन्हें तुम आराम से कर लोगे अगर डेली क्लास कर रहे हो तब, ठीक है। अगर तुम डेली क्लास कर रहे हो तो तुम ये 100% गारंटी को तुम सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट कर लोगे। मुश्किल से जो 10% सवाल होंगे, 10% 20% वो तुम नहीं कर पाओगे, वो तुम तभी कर पाओगे जब तुम घर पे खुद से प्रैक्टिस किए रहोगे 4 घंटा 5 घंटा तब ना। तो उम्मीद करेंगे तुम मेरे साथ आज प्रैक्टिस करोगे, थोड़ा सा जो हम क्वेश्चन दिखाएंगे उसे सॉल्व करोगे। और कमेंट बॉक्स में कमेंट मत करना, अब बस कमेंट हो गया। अब एक काम ये करना कि अपने पास पेन और कॉपी लेना, उस पेन और कॉपी में क्वेश्चन को सॉल्व करने का ट्राई करना कि क्वेश्चन दिखाया जाए, उस क्वेश्चन को हम सॉल्व कर ले रहे कि नहीं, ठीक है। लाइन से एक घंटे पढ़ रहे हो तो एक घंटे ढंग से पढ़ो, शॉर्ट नोट्स में आराम से लिखो, आंसर लिखो, फिर हमसे मैच करना कि हम सही लिखे कि नहीं, मेरा आंसर सही आया कि नहीं। अगर आया तो अच्छी बात है, नहीं आया तो उसको देखना कहाँ मिस्टेक हुआ है, ठीक है। फिर इन्हीं सारे क्वेश्चन को कल एक बार फिर से रिवीजन कर लेना, बस देख लेना कि हाँ ये क्वेश्चन था, इसको ऐसे सॉल्व किए थे, तो इस टाइप क्वेश्चन को हम लोग ऐसे सॉल्व करते हैं, बस इतना तुम्हें देखना है, ठीक है। क्लियर है? स्टार्ट किया जाए, चलो स्टार्ट करते हैं ना। स्टार्ट करते हैं अपने पहले क्वेश्चन के साथ, ठीक है। अब देखो एक क्वेश्चन तुमसे आता है कि बताओ ये क्वेश्चन पहचानो कि वर्धमान फलन है कि ह्रासमान फलन है। एक क्वेश्चन सिंपल सा इजी सा आता है दो नंबर में, तुम्हें फंक्शन दिया रहेगा, उस फंक्शन में पूछेगा बताओ ये ये ह्रासमान फलन है कि वर्धमान फलन है, अंतराल दिया होगा, ठीक है। दो दो तरह क्वेश्चन होता है, एक अंतराल दे के पूछेगा, जैसे इसमें देखो अंतराल दे दिया है, अंतराल दे दिया है, बस चेक करना है कि ये इस अंतराल में वर्धमान है कि ह्रासमान है, ठीक है। कभी कभी क्या होगा, ऐसा क्वेश्चन देगा जिसमें तुम्हें अंतराल भी निकालना पड़ेगा और उस अंतराल में चेक करके दिखाना ही पड़ेगा कि हाँ देखो इस अंतराल में वर्धमान है और इस अंतराल में ह्रासमान है, ठीक है। फिलहाल हमारे पास जो क्वेश्चन है उस क्वेश्चन में अंतराल दे दिया है, बस एक काम चेक करना है कि ये इस अंतराल में वर्धमान है कि ह्रासमान है। अब कैसे किसी फंक्शन को चेक करते हैं कि वो वर्धमान है कि ह्रासमान है, तो वर्धमान और ह्रासमान का सिंपल सा कॉन्सेप्ट होता है कि जो फंक्शन दिया होता है उस फंक्शन का करते हैं avkalan. ये बोलते हैं ना सर जो फंक्शन दिया होगा उस फंक्शन का कर देंगे avkalan, और अगर avkalan करने के बाद जो अंतराल दिया होगा उस अंतराल के किसी भी एक बिंदु पर फंक्शन का मान निकालेंगे। अगर फंक्शन का मान, सॉरी फंक्शन बोल रहे हैं डी बाई में डी एक्स, मतलब उसके अवकलज का मान, उसकी प्रवणता, ठीक है, उसके अवकलज का मान निकालेंगे। अगर वो प्लस में आएगा, अगर वो प्लस में आएगा तो बोलेंगे क्या ये वर्धमान है, और अगर आएगा माइनस में तो बोलेंगे ह्रासमान है, सिंपल सा ना। तो अब देखो करने जा रहे हैं, क्वेश्चन दिया है, देखोगे दिया है, देखोगे सिंपल से स्टेप पहला देखोगे दिया है कि sir ji f of x, f of x बराबर साइन एक्स, ठीक है, इसका avkalan करोगे, ठीक है, क्या कर दोगे, बस यही दो काम करना होता है, जो फंक्शन दिया होगा फंक्शन लिखोगे उसका avkalan करोगे, ठीक है, ये avkalan हो गया। इसी avkalan को बोलते हैं डी एफ में डी एक्स, इसी को बोलते हैं स्पर्श रेखा की प्रवणता ना, हो गया। अब हमें क्या करना है, हमें जो अंतराल दिया है, ठीक है, ये अंतराल दिया है ना, अब तुम सोचो कि अगर अंतराल लेते हैं जीरो से नब्बे, ठीक है, तो जीरो से नब्बे के बीच में इस कॉस एक्स का मान कितना आएगा, इसको मत देखो, इसको देखो, इसको अगर लिखा है कॉस एक्स, क्योंकि उसकी प्रवणता निकालनी है, अगर प्रवणता आएगी प्लस में तो बोलेंगे वर्धमान है, और अगर प्रवणता आएगी माइनस में तो बोलेंगे ह्रासमान है, ठीक है। तो वो तुमको पता है कि सर जीरो से नब्बे, जीरो से नब्बे के बीच में जो एफ डैश एक्स है, एफ डैश एक्स कहने का मतलब क्या कि कॉस एक्स, इसी में रखेंगे एक्स का मान ना, तो जीरो से लेके नब्बे के बीच मतलब प्रथम चतुर्थांश, तो प्रथम चतुर्थांश में जो भैया कॉस एक्स होता है, जो कॉस एक्स होता है ये प्लस होता है, सभी को पता है ना। अब तुम लोग अपने कॉपी में इसी से मत कर देना, तो हम कर रहे हैं तुम मत कर देना ना, तो प्लस होता है, तो इसका मतलब ये क्या है वर्धमान। तो लिखोगे प्रत्येक, ऐसे लिखोगे प्रत्येक प्रत्येक x belongs to zero से पाई बाई टू के लिए के लिए f dash x is greater than zero, ठीक है, ग्रेटर देन ज़ीरो है, यही लिखना है। ज़ीरो से बड़ा आएगा हमेशा, ये ज़ीरो के बराबर हो सकता है कभी कभी, तो बस, तो f dash x is greater than equal to zero, इसलिए इसलिए अंतराल लिखा है कि पहले क्या हाँ चलो लिख लो, इसलिए अंतराल तो लिख लो, इसलिए अंतराल ज़ीरो से पाई बाई टू में हम तो करें पहले लिखो ऐसे लिखो ऐसे, इसलिए फलन एफ, ठीक है, फलन एफ, फलन एफ अंतराल जिस पाई टू में ह्रासमान है, ठीक है, क्या है, ह्रासमान, क्या लिखेंगे, ह्रासमान है, बस सिंपल सा, ठीक है, क्या हो जाएगा, ये ह्रासमान है, ठीक है। देखो इस कॉन्सेप्ट को हटा देना, ठीक है, इसको मत देना, ठीक है, क्योंकि ये तुम्हें सिलेबस में नहीं है, तो इसके लिए ज़्यादा परेशान मत होना कि सर जी निरंतर कहाँ से आ गया, निरंतर नहीं है तो निरंतर जाने दो, बस बोला है वृद्धिमान है तो वृद्धिमान है, ह्रासमान है तो ह्रासमान है, ठीक है, चलो। और वो प्लस में तो वर्धमान होगा ना, वो ह्रासमान लिखा है लेकिन प्लस में तो वर्धमान लिखेंगे, क्या लिखेंगे यहाँ पे, क्या लिखेंगे, वर्धमान ना, ये हमारा देखो हो जाएगा वर्धमान, कहाँ गया, देखो क्या लिखेंगे, वर्धमान लिखेंगे ना, प्लस में है ना भैया, अगर प्लस में है तो प्लस में तो क्या बोलेंगे कि वर्धमान है, ठीक है, कि फलन एफ अंतराल ज़ीरो पाई टू में क्या है, वर्धमान है, ठीक है। और सेम इसी तरह सेम दूसरा को दूसरा कर लो, दूसरा वाला, जो दूसरा वाला है पाई बाई टू से पाई में, ठीक है, पाई बाई टू से पाई में, तो लिखोगे प्रत्येक, यही दो लाइन लिखना है, दो लाइन दो नंबर लिखोगे, प्रत्येक x belongs to zero से पाई बाई टू। देखो जो तुम्हारा का, जो हम लोग का एनसीईआरटी सिलेबस है ना, उस एनसीईआरटी सिलेबस में निरंतर ह्रासमान निरंतर वर्धमान पे कोई क्वेश्चन नहीं है, एक भी क्वेश्चन तुम्हें नहीं मिलेगा, सब ह्रासमान या वर्धमान लिखा होगा। सोच लेना कि वर्धमान लिखा है तो greater than equal to zero कर देना, ह्रासमान लिखा है तो लेस देन कर देना, बस सीधी सी बात, इतना कर देना, ठीक है। बोलोगे प्रत्येक x belongs to zero से पाई है तो ये हो जाएगा सर पाई बाई टू से पाई के लिए, के लिए जो ये एफ डैश एक्स आएगा, पता है अगर तुम एफ डैश एक्स का मान निकालोगे, ठीक है, तो देखो कितना लिखा है, पाई बाई टू से लेके पाई तक, मतलब 90 से 180, तो 90 से 180 के बीच में जो कॉस एक्स है ये आएगा माइनस में, और अगर ई आएगा माइनस में तो कहाँ गया, लेस देन जीरो, और अगर ये लेस देन ज़ीरो है तो बोलोगे इसलिए इसलिए फलन एफ़ फलन एफ़ अंतराल, ठीक है, अंतराल पाई बाय टू से पाई बाय टू में क्या है, हासमान है। बस इतना काम करना है। इसमें तुम्हें ऐसे स्टेटमेंट ही लिखना है, ठीक है, ज़्यादा कुछ सॉल्व नहीं करना है, इतना स्टेटमेंट लिखना है और लिख के छोड़ देना है, बस। ये तुमको दो नंबर या एक नंबर का क्वेश्चन रहेगा, मिल जाएगा, ठीक है। वर्धमान है तो ज़ीरो से बड़ा रहेगा तो वर्धमान है, छोटा आएगा तो हासमान है, ठीक है। ये क्वेश्चन था, इस क्वेश्चन को ऐसे हम सिंपल सा सॉल्व करेंगे। बस जो फ़ंक्शन दिया होगा, फ़ंक्शन का अवकलन करोगे, अवकलन करने के बाद अगर अंतराल दिया है, अगर देखो किसी को समझ में नहीं आया, किसी को अगर याद नहीं है, तो तुम्हें क्या करना है, देखो ज़ीरो से नब्बे है ना, तो ज़ीरो से नब्बे के बीच में कोई भी एक्स का मान ले लो, जैसे ले लो एक्स का मान तीस अंश या पैंतालीस अंश या साठ अंश, कोई भी मान लेके यहाँ पर रख के चेक कर लो कि आंसर किसमें आ रहा है, प्लस में कि माइनस में। अगर प्लस में आएगा तो बोल देना वर्धमान है, अगर आएगा माइनस में तो बोल देना ह्रासमान है। सिंपल सा लॉजिक ना। चलो उम्मीद करेंगे सबको पता होगा ये चीज। आगे चलते हैं, देखो आगे बढ़ने से पहले देखो वो सभी स्टूडेंट देखो जो कहीं नहीं पढ़ रहे हो अभी भी, ठीक है, तो हीरो देखो अभी अब थोड़ा घूमना फिरना बंद कर दो, ठीक है, इस चैनल पे उस चैनल पे जाना बंद करो, एक जगह रुक जाओ, ठीक है, एक जगह रुक के पढ़ना स्टार्ट कर दो, ठीक है। अगर तुम्हें लगता है कि हम, हम कहाँ का पढ़े, आगे पढ़े कि पीछे का पढ़े, ठीक है, क्योंकि अगर आगे का पढ़ोगे तो पीछे का समझ भी नहीं आएगा, ठीक है, और अगर पीछे का पढ़ोगे तो आगे का नहीं आएगा ना। और चैप्टर फाइव सिक्स और सेवन और एट नाइन ये पांचों तो मोस्ट इंपॉर्टेंट है। और अगर इन चैप्टर को पढ़ोगे तो जब तक तुम चैप्टर फाइव से नहीं पढ़ोगे तब तक तो आएगा नहीं, क्योंकि चैप्टर फाइव इंपॉर्टेंट है, बिना चैप्टर फाइव के चैप्टर सेवन चैप्टर एट आने वाला नहीं है, सिक्स आने वाला नहीं है ना। तो दिमाग में कहीं ना कहीं होगा सर जी स्टार्टिंग से पढ़ा जाए, क्योंकि बिना स्टार्टिंग से पढ़े बीच से पढ़ोगे तो कुछ नहीं आएगा, ठीक है, या तो पीछे का टेंशन रहेगा तो आगे का टेंशन रहेगा, तो फोकस हो नहीं पाएगा। तो ये एक तरीका है कि तुम स्टार्टिंग से पढ़ो और बढ़िया तरीके से पढ़ो और ढंग से पढ़ो ना, और एक जगह एक ही जगह से पढ़ो और अच्छे से पढ़ो और प्रॉपर नोट्स बनाओ, ठीक है, और प्लस रिवीजन करो, इतना करना पड़ेगा, ठीक है। अगर आप चाहते हो कि नहीं अब ढंग से पढ़ लेते हैं, ठीक है, अब स्टार्टिंग से पढ़ लेते हैं, लेकिन उसके लिए कहाँ से पढ़े, इसके लिए प्रॉब्लम है ना। तो देखो ये शिखर बैच 2.0 है, ठीक है, ये शिखर बैच 2.0 है, देखो ये न्यू बैच है ना, ये लास्ट है, ये न्यू बैच है, ये जाना लास्ट भी है और न्यू बैच भी है। इसमें देखो हर एक सब्जेक्ट का चैप्टर फर्स्ट से पूरा कंप्लीट तैयारी करवाया जाएगा ना, ऐसा नहीं कि बीस से कहीं, चैप्टर फर्स्ट से हर एक सब्जेक्ट का चैप्टर फर्स्ट से कंप्लीट तुम्हें पढ़ा जाएगा, अच्छे से तैयारी करवाया जाएगा। तो अगर तुम्हें लगता है कि नहीं अब हम पढ़ लेते हैं, ठीक है, स्टार्टिंग से मिला तो स्टार्टिंग से पढ़ लेते हैं, क्योंकि अब तुम्हें कहीं पर भी स्टार्टिंग से मिलने वाला नहीं है, तुम भी जानते हो हम भी जानते हैं, लेकिन अगर यहाँ मिल रहा है तो तुम पढ़ सकते हो। और रही बात सिलेबस खत्म करने की, तो सिलेबस आराम से खत्म हो जाएगा, पाँच छः महीने बहुत है ना।
जानते हो एनसीईआरटी का जो सिलेबस है बहुत कम है, बहुत ज़्यादा है नहीं। अगर पाँच महीने छः महीने ढंग से पढ़ लिया जाएगा तो सिलेबस खत्म हो जाएगा, प्लस उसके बाद रिविजन भी कर लोगे। बट डिपेंड करता है कि तुम पढ़ना चाहते हो कि नहीं, क्योंकि अगर डेली क्लास करोगे, डेली पढ़ोगे तभी जाकर होगा। देखो इस बैच में तुम्हें हर एक Subject का देखो डेली लाइव क्लास होगा, और ये जान लो अगर तुम डेली लाइव क्लास कर रहे हो, ठीक है, डेली क्लास कर रहे हो, उसका नोट्स बना रहे हो, तो आराम से 80 से मतलब 70 से 80 परसेंट क्वेश्चन तो बहुत आराम से हो जाएंगे। क्योंकि बोर्ड एग्जाम में देखो क्वेश्चन बहुत सिंपल आता है, ऐसा नहीं कि बहुत टफ आता है, एकदम ईजी आता है। और 70 से 80 परसेंट क्वेश्चन तो बहुत ईजी आता है, और 80 परसेंट तो मान लो एकदम ईजी ही क्वेश्चन रहता है। अगर तुम डेली क्लास कर रहे हो और नोट्स बना रहे हो, प्लस हफ्ते में एक बार तुम अगर टेस्ट दे रहे हो, ठीक है, और टेस्ट जो दे रहे हो पढ़ के दे रहे हो, क्योंकि एक हफ्ते में जितना पढ़े हैं उतना हम टेस्ट दे रहे हैं, तो ये गारंटी के 80 परसेंट प्लस तो हो ही जाएगा अपने आप, ठीक है। और अगर प्रैक्टिस कर लो घर पे तो 90 प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो देखो इस बैच में तुम्हें डेली लाइव क्लास के साथ साथ तुम्हें देखो इसमें ऑनलाइन वीकली टेस्ट मिलेगा, ठीक है। जो भी तुम हफ्ते भर पढ़े रहोगे उसको उसको टेस्ट दो, और टेस्ट देके समझो कि यार जितना पढ़े उसमें हमें आ भी रहा है कि नहीं आ रहा है, और कितना आ रहा है तो कितना आ रहा है और कितना हमें नहीं आ रहा है। तो जो नहीं आ रहा उस पर फोकस करो और उसको फिर से तैयारी करो अच्छे से, ठीक है। और प्लस इसमें देखो तुम्हें मिलेगा स्टडी मटेरियल, मतलब कोई बुक नहीं लेना है, हर एक बुक का पीडीएफ मिलेगा, बुकलेट मिलेगा, डाउनलोड करो, बस पढ़ो, ठीक। एंड देखो जब सिलेबस जब सिलेबस कंप्लीट होगा तो उसके बाद उसके सभी महत्वपूर्ण प्रश्न, मॉडल पेपर, गेस्ट पेपर और पिछले पांच साल का जो पेपर होगा सब करवाया जाएगा, सब दिया जाएगा, जिससे तुम्हें ये आइडिया मिल जाएगा तुम सभी लोगों को कि कैसे कैसे क्वेश्चन आए हैं और कैसे कैसे हमें क्वेश्चन को सॉल्व करना है, और जो क्वेश्चन नहीं आता है उसे कैसे सॉल्व करना है। क्लियर है? आगे बढ़ते देखो ये क्वेश्चन है, ये क्वेश्चन में देखो अगर तुम मॉडल पेपर देखोगे, मॉडल पेपर या प्रीवियस पेपर, तो ऐसा क्वेश्चन एक जो आता है बहुत ईजी आता है, सिंपल होता है, बस एक करने आना चाहिए, ठीक है। और इसका भी करने का एकदम सिंपल सा प्रोसेस, एकदम सिंपल सा लॉजिक होता है। अब क्या देखो कॉन्सेप्ट होता है, देखो आराम से इसको समझ लो, ठीक है। और यही क्वेश्चन सेम टू सेम कई बार आएगा, बस लिखा रहेगा योगफल सोलह हो, योगफल पंद्रह हो, योगफल चौबीस हो, बस वो जो डाटा होगा वो बदलेगा, ठीक है। लेकिन तरीका वही रहेगा। तरीका क्या है कि जो दिया होगा, ठीक है, इसमें बोला है कि दो धनात्मक संख्याएं ज्ञात करें जिनका योग चौबीस हो और गुणनफल बड़े से बड़ा हो। तो क्या करना है, जो दिया पहले मान लो, हमको संख्या नहीं पता, संख्या मानते, मानेंगे माना, बोलोगे माना, माना दो धनात्मक संख्याएं, माना दो धनात्मक संख्याएं x तथा y है, ठीक है। माना दो धनात्मक संख्याएं x तथा y है, दिया है ठीक है, क्या दिया है? अब देखो ध्यान देना, हमको दिया है कि उनका योगफल 24 है, तो लिखोगे दिया है कि sir ji x plus y, x plus y बराबर चौबीस, ठीक है। बस जो दिया रहता है ना उसको समीकरण नंबर एक बना लिया करो, ठीक है, ध्यान देना। इस सवाल तुमको ऐसे करना है, इस सवाल में क्या अवकलज के अनुप्रयोग में जो उच्चिष्ट और निम्निष्ट का जो सवाल होता है उसमें हमेशा यही करते हैं, पहले तो मान लेते हैं कुछ और जो दिया होता है उसको लिखते हैं और उससे बनाते हैं समीकरण, इस टाइप का सवाल में ना। और उसके बाद तुम्हें जो बोला रहेगा, बोला है कि गुणनफल बड़े से बड़ा हो, बड़े से बड़ा हो मतलब अधिकतम हो, तो इसका जो प्रोडक्ट होना चाहिए, मतलब प्रोडक्ट मतलब मल्टीपल, सबसे बड़ा हो मतलब हमें अधिकतम लाना है। और अधिकतम कैसे दिखाते हैं? अधिकतम दिखाने का तरीका होता है कि जो फंक्शन हम लेंगे उस फंक्शन का दो बार अवकलन करेंगे और दो बार अवकलन करने के बाद उसका मान हमें दिखाना है माइनस में। अगर द्वितीय अवकलज का मान अगर आएगा ऋणात्मक तो बोलते हैं क्या है ये, अधिकतम है। और अगर द्वितीय अवकलज का मान आएगा माइनस में, सॉरी प्लस में, तो बोलते हैं निम्नतम है। ये दो चीज बोलते हैं। तो अगर हमें बड़े से बड़ा दिखाना है, इसका मतलब हमें उच्चतम दिखाना है, उच्चतम दिखाना है मतलब द्वितीय अवकलज माइनस में। कैसे करेंगे देखो, लिखेंगे गुणनफल दिया है तो गुणनफल लिखेंगे, लिखेंगे पी, पी बराबर लिखेंगे एक्स इंटू वाई, कि भैया दो संख्याओं का गुणनफल, पी बराबर कितना, एक्स इंटू वाई, पी मतलब प्रोडक्ट लिख दिए। अब हमें इसका अवकलन करना है, ध्यान देना, जो दिया है उसको लिख देंगे, उसके बाद हमें किसका अवकलन करना है वो तो पता होना चाहिए ना। अब हम किसका अवकलन करेंगे तो भैया जो पूछा होगा, पूछा है गुणनफल, तो हमें गुणनफल का ही दो बार अवकलन करना है। अब अगर गुणनफल का अगर हम उसका बनाएंगे फंक्शन तो लिखेंगे p बराबर x इंटू वाई, ठीक है। अब हमें इसका अवकलन करना है। अब अवकलन करेंगे तो किसके सापेक्ष करेंगे, x के सापेक्ष कि y के सापेक्ष, ये बताएंगे ना। अगर हम लोग p का अवकलन करेंगे तो p का अवकलन किसके सापेक्ष करेंगे भैया, x के सापेक्ष कि y के सापेक्ष। तो ये फंक्शन किसमें है, x के y दोनों में है, तो चेंज करना होता है। चेंज कैसे करते हैं, जो समीकरण दिया होता है वहां से चेंज कर दो, तो y का मान रख दो। अगर हम लोग y का मान रखेंगे तो p बराबर हो जाएगा x इंटू में ट्वेंटी फोर माइनस एक्स, ठीक है, मल्टीप्लाई कर लो तो p बराबर कितना हो जाएगा, चौबीस एक्स माइनस में कितना, x का स्क्वायर। अब इसी क्या करते हैं हम लोग, इसी का दो बार अवकलन करते हैं। देखो लिखेंगे, ऐसे लिखेंगे दोनों पक्षों का, ध्यान देना, लिखेंगे दोनों, दोनों पक्षों का x के सापेक्ष, दोनों पक्षों का x के सापेक्ष अवकलन दोनों पक्षों का x के सापेक्ष अवकलन करने पर, ठीक है, कितना हो जाएगा dp by d p by d x हो जाएगा चौबीस माइनस में टू एक्स, इसको बनाओ समीकरण नंबर दो, ठीक है। एक बार अवकलन किए, समीकरण बनाओ, इसी का फिर दोबारा अवकलन करो, क्योंकि दो बार करना होता है ना। देखोगे पुनः पुनः दोनों पक्षों का, दोनों पक्षों का, और ये लिखना पड़ेगा, बिना लिखे नहीं कर सकते हैं। दोनों पक्षों का x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलन, अवकलन करने पर करते हैं। देखो इसका अगर हम लोग करेंगे द्वितीय अवकलज तो डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर बराबर कितना, माइनस में टू, समीकरण नंबर तीन। ये करना होता है कि अब हमें क्या करना होता है, हमें मान निकालना पड़ता है, क्योंकि अगर हमें इसका द्वितीय अवकलज दिखाना माइनस में तो हमको मान चाहिए। मान कैसे निकालते हैं, तो जो प्रथम बार अवकलन करते हैं उसको करते हैं जीरो के बराबर। तो लिखोगे, ऐसे लिखोगे, बोलोगे फलन के, फलन के उच्चतम, क्या लिखते हैं, उच्चतम अथवा निम्नतम, उच्चतम अथवा निम्नतम मान के लिए, उच्चतम अथवा निम्नतम मान के लिए जो प्रथम अवकलज है उसे करोगे जीरो के बराबर। बोलोगे D P by D x बराबर जीरो, यहाँ से मिलेगा twenty four minus two x बराबर जीरो, तो यहाँ से तुमको क्या मिल जाएगा टू एक्स बराबर जीरो, सॉरी चौबीस ऐसे मिलेगा ना। तो x इक्वल टू कितना हो जाएगा बारह। अब ये उम्मीद करेंगे समीकरण सबको सॉल्व करने आएगा और x का मान आएगा बारह। अब अगर x का मान बारह आ गया तो देखो इसी x बराबर बारह पे चेक करोगे कि d to P अपॉन में डी एक्स स्क्वायर का मान कितना है, ठीक है, कितना माइनस टू है, तो हम लोग x का मान कुछ भी लेंगे आएगा हमेशा माइनस बारह। तो बोलोगे x बराबर, x बराबर माइनस बारह पर, मतलब बारह पर जो डी टू पी होगा और अपॉन में डी एक्स स्क्वायर होगा, इसका मान क्या आएगा, हमेशा जीरो से छोटा आएगा, है भी, क्योंकि माइनस दो है, फिक्स है। बोलोगे, बोलोगे इसलिए, इसलिए x बराबर बारह पर, ठीक है, गुणनफल, गुणनफल उच्चतम है, ठीक है, क्या बोलोगे, उच्चतम है, उच्चतम है, ठीक है। अब लिख दो x का मान, क्योंकि हमको y का मान भी चाहिए ना, लिखो x का मान समीकरण एक में रखने पर, ठीक है, समीकरण एक में रख दो। अगर समीकरण एक में रखेंगे तो क्या हो जाएगा, वो लिखा था x प्लस वाई बारह प्लस वाई बराबर चौबीस, तो वाई का मान कितना आ जाएगा, बारह। तो बोलोगे अतः दोनों संख्याएँ बारह बारह हैं, क्योंकि x मान बारह आया और y का मान भी बारह आया, तो बोलोगे अतः दोनों संख्याएँ बारह और बारह हैं, बस इतना करके छोड़ देंगे। एक बार फिर से देख लो सब लोग, जिसको भी देखना है एक बार फिर से देख लो, ठीक है। दो संख्या मानेंगे x और y, दोनों का फल लिखेंगे चौबीस, ठीक है। गुणनफल पूछा था कि गुणनफल अधिकतम हो, तो बोलेंगे p बराबर x इंटू वाई। अब क्योंकि फलन x और y में है तो केवल फलन जो होना चाहिए वो x में होना चाहिए, तो चेंज कर लेंगे, y को चेंज कर लो। और वैसे बार बार चेंज करेंगे हमेशा, बस क्या करना है, फलन का दो बार करना होता है avkalan, एक बार avkalan करके उसे जीरो के बराबर करके x का मान निकालते हैं और वो x का मान लाके यहाँ पर रखते हैं, दिखाते हैं कि आ रहा है ऋणात्मक, और अगर ऋणात्मक आ गया मतलब फलन उच्चतम है, उच्चतम है मतलब अधिकतम है, तो इसी पर x का और y का मान दोनों निकाल लेंगे, आंसर आ जाएगा, बस एकदम सिंपल। अब ये क्वेश्चन देखो, ठीक है, ये सिंपल सा दो नंबर में एक नंबर में क्वेश्चन आता है, ठीक है, तो सबको आना चाहिए और क्वेश्चन को देखते ही फटाक से सॉल्व करने आना चाहिए। क्या बोला है, बोला है एक्स मीटर, देखो मेरे साथ साथ तुम लोग भी कर सकते हो, या चाहो तो वीडियो को पॉज करके सॉल्व करो, ठीक है। फिर देखो कि यहाँ सारा स्टेटमेंट हम सही सही लिखेंगे नहीं, क्योंकि बोर्ड एग्जाम में देखो आंसर से मतलब नहीं होता है, आंसर तो तुम्हें तुम नकल मार के भी लिख सकते हो, बट जो बीच का जो प्रोसेस होता है उस प्रोसेस को तुम कितने अच्छे से लिखे हो वो चीज़ इंपॉर्टेंट होता है। इसलिए बोर्ड एग्जाम में तुम्हें मिलता है स्टेप मार्किंग, ठीक है, कि तुम कौन सा स्टेप कब लिखे हो, कैसे लिखे हो और उसे अच्छे से एक्सप्लेन किए हो कि नहीं। इसलिए फोकस करना है कि जब हम क्वेश्चन को सॉल्व करें तो उसे हम कितना अच्छे से लिख के सॉल्व करें, हर एक लाइन को अच्छे से लिख के समझा के सॉल्व करें, तब जाके मेरा आंसर आए। ऐसा नहीं कि बस आंसर आ गया तो बस मेरा काम हो गया, केवल आंसर पे फोकस नहीं करना है, वो बीच का जो प्रोसेस है उस पर भी ध्यान देना है। अब जैसे इसको करोगे तो इसमें क्या बोला है, बोला कि एक एक्स मीटर भुजा वाले घन के पृष्ठतल के क्षेत्रफल में सन्निकट परिवर्तन ज्ञात करें, जबकि इसकी भुजा एक परसेंट की दर से घट रही है। देखो कहने का मतलब है कि मान लो मेरे पास एक क्या है, घन है, सोचो ये मेरे पास एक घन है, ठीक है। अब इस घन के बारे में क्या बोला है, इस घन के बारे में सर एक बात ये कह रहा है कि इस घन का हमको निकालना इसके पृष्ठ क्षेत्रफल में कितने मतलब किस दर से कमी हो रही है, जबकि जो इसकी जो भुजा है वो घट रही है। देखो एक परसेंट की दर से घट रही है, मतलब जो इसकी भुजा है वो एक परसेंट की दर से घट रही है, मतलब सिकुड़ रही है। तो जाहिर सी बात है कि अगर ये भुजा घट रही है तो क्षेत्रफल भी तो घटेगा ना। और घटने का मतलब बताया था, देखो अगर कोई भी, कोई भी राशि अगर बढ़ती है, अगर बढ़ने का दर दिया होता है तो उसको प्लस में लिखते हैं, और अगर घटने का दर दिया तो लिखेंगे माइनस में, ठीक है। अब क्या बोला है, तो मान लेना कि माना, या लिखोगे माना, या लिखो दिया ही है, ठीक है, मान लेना माना घन की भुजा बराबर एक्स मीटर, ठीक है। घन की भुजा कितनी एक्स मीटर है, ठीक है। अब क्या दिया है, देखो लिखो, लिखो दिया है, दिया है, ठीक है। देखो लिखा है जबकि इसकी भुजा में एक परसेंट की दर से घट रही है, इसकी भुजा कितनी हो रही है, एक परसेंट की दर से घट रही है, ठीक है। इसकी जो भुजा है एक परसेंट की दर से घट रही है, ध्यान देना, मतलब भुजा के परिवर्तन की दर दिया है, भुजा जो है D x by D T, ठीक है, इसके भुजा एक परसेंट के, अरे क्या लिखा है, जबकि इसकी भुजा एक परसेंट की दर से घट रही है, तो वही डेल्टा एक्स, डेल्टा एक्स कितना दिया है, कमी हो रही है ना एक परसेंट की, तो डेल्टा एक्स कितना है, कितने का परिवर्तन हो रहा है, तो हो रहा है भैया क्या लिखेंगे डेल्टा एक्स, अरे यार क्या हो गया, ये कितना होता है डेल्टा एक्स, तो एक्स का एक परसेंट, भुजा का एक परसेंट मानेंगे ना भैया, भुजा का एक परसेंट कमी हो रहा है, जो डेल्टा एक्स है कमी, ठीक है, जो डेल्टा एक्स से जो कमी हो रही है, परिवर्तन कितना हो रहा है, डेल्टा एक्स हो रहा है एक परसेंट ना, एक परसेंट का बना तो डेल्टा एक्स लिखोगे ना, डेल्टा एक्स कितने की कमी हो रही है, तो एक्स का एक परसेंट, अगर भुजा उसका एक्स है, अगर भुजा उसका एक्स है तो उसमें कमी कितना होगा एक परसेंट, तो डेल्टा एक्स कितना होगा एक्स का एक परसेंट, अगर तुम एक्स का एक परसेंट निकालोगे तो कितना आएगा, आ जाएगा कितना माइनस में आएगा, और बोलोगे एक्स का एक परसेंट, एक परसेंट करेंगे मतलब क्या, बटा में सौ। पता है ना, अगर हमें किसी भी संख्या का कितना परसेंट निकालना होता है तो उसका उससे गुणा करते हैं। अगर हमें x का एक परसेंट चाहिए तो x गुणे बटा में सौ, अगर हमें x का दस परसेंट चाहिए तो x गुणे दस बटा में सौ, यही करते हैं। यहाँ पर सॉल्व करोगे तो आएगा माइनस में zero point zero one x metre, इतना मीटर कमी होगा, ठीक है। उसमें जो उसके जो भुजा के परिवर्तन की दर है वो zero point zero one x metre है, मतलब इतना वो कमी होगा उसमें। तो इसके सापेक्ष जो है उसके पृष्ठ क्षेत्रफल में सन्निकट परिवर्तन कितना होगा, सन्निकट परिवर्तन निकालना है मतलब डेल्टा एस। अब देखो डेल्टा एस जब तुम निकालोगे, पता है ना कि जो सर डेल्टा एस होता है, डेल्टा एस, तो डेल्टा एस बराबर कितना होगा, होगा D S by D x into में कितना डेल्टा एक्स। ये फार्मूला पता है कि नहीं? अगर पढ़ोगे चैप्टर तो ये तुम याद हो गया होगा कि अगर हमें डेल्टा एस निकालना है तो डेल्टा एस बराबर क्या उतना होगा, डी डी एक्स मतलब डी एस अपॉन में डी एक्स। अब यहाँ पे डी एक्स है तो यहाँ पे डेल्टा एस से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, इससे कट के बैलेंस हो जाएगा, ठीक है। अब डी एस का मान कितना होगा, तो एस का फॉर्मूला क्या होता है बताओ भैया, एस का फॉर्मूला क्या होता है, या एस का फॉर्मूला क्या होता है, तो इसका जो पृष्ठ क्षेत्रफल होता है, घन का पृष्ठ क्षेत्रफल होता है सिक्स एक्स का स्क्वायर अवकलन कर दो इसका। तो डेल्टा एस बराबर कितना हो जाएगा? छः दूना बारह। बारह एक्स हो जाएगा इंटू में डेल्टा एक्स हो जाएगा। ये चीज़। अब देखो ये चीज़ तुमको आना चाहिए भैया, इसके लिए कोई अलग से कोई कॉन्सेप्ट नहीं है। अगर चैप्टर 6 पढ़ोगे तो याद होगा कि अगर हमको कभी डेल्टा वाई निकालना होता है, अगर हमें डेल्टा वाई निकालना होता है तो क्या करते हैं, डी वाई अपॉन में डी एक्स लिखते हैं, इंटू में डेल्टा एक्स लिखते हैं। अगर डेल्टा वी निकालना होता है तो डी वी अपॉन में डी एक्स लिखते हैं, इंटू में डेल्टा एक्स लिखते हैं। ये चीज आना चाहिए, मतलब एकदम रटा होना चाहिए, कहने की बात ये। तो अगर हमें उसके पृष्ठ क्षेत्रफल में सन्निकट परिवर्तन निकालना है, सन्निकट परिवर्तन मतलब क्या, हमें डेल्टा एस, अगर हमें डेल्टा एस निकालना है तो डी एस अपॉन में डी एक्स होगा, इंटू में डेल्टा एक्स हो जाएगा। बस ये करना है। डी एस बाई डी एक्स मतलब उसका अवकलन, अवकलन करोगे इतना आएगा, बस यहाँ पर सबका मार्क दो, सबका मार्क हो तो भैया बारह गुणे में एक्स तो एक्स ही रहेगा, इंटू में डेल्टा एक्स मान कितना हो जाएगा जीरो पॉइंट जीरो वन, और यहाँ पे एक्स हो जाएगा, और यहाँ से जाएगा डेल्टा एस बराबर zero point one two x का स्क्वायर, और ये आ जाएगा मीटर स्क्वायर, ठीक है, क्योंकि एरिया है तो एरिया जब भी आएगा मीटर स्क्वायर में आएगा। तो ये आंसर आएगा कि उसके क्षेत्रफल में जो सन्निकट परिवर्तन होगा वो होगा zero point one two x square metre square, ठीक है। बस ये बात ध्यान देना, ठीक है। भुजा में दिया परिवर्तन, ये दिया प्लस सॉरी माइनस में, तो हम लोग गलती कर दिए, यहाँ आ गया माइनस में ना, माइनस लगा दो, ठीक है। यहाँ पे क्या करो, सब में लगा दो माइनस, जो आंसर आएगा ना उसमें क्या करो लगा माइनस, अगर सब में आएगा माइनस तो इसका मतलब क्या, उसके पृष्ठ क्षेत्रफल में कमी हो रही है, बस ये बात ना। तो लिखोगे कि उसका जो पृष्ठ क्षेत्रफल है वो 0.12 मीटर की दर से क्या हो रहा है, घट रहा है, घट रहा है, घट रहा है भैया। चलो ये क्वेश्चन करो, बताओ इसका आंसर कितना आएगा। बोला है एक स्थिर झील में एक पत्थर डाला जाता है और तरंग वृत्ता, तरंग वृत्तों में 5 सेंटीमीटर पर सेकंड की गति से चलती है। जब वृत्ताकार तरंग की त्रिज्या 8 सेंटीमीटर है तो उस क्षण तरंग द्वारा घिरा क्षेत्रफल किस दर से बढ़ रहा है, ठीक है। चलो अब ये तो किए भी हो गया ना, ठीक है। जैसे मान लो ये मान लो कोई है, एक झील मान लो, ठीक है, जैसे एक झील है ऐसे कैसे मान सकते हो, जैसे मन ऐसे मानो, ऐसा नहीं कि ऐसे तरह शेप होगा, मान लो किसी भी तरह का शेप है, ठीक है, मान लो ये एक झील है ऐसे, ठीक है। अब किसी तरह का शेप है ना, अब जरा सोचो, ठीक है, इसमें एक पत्थर डाले मान लो बीच में, ठीक है, एक पत्थर डाले यहाँ पे। अब अगर पत्थर फेंकेंगे बीच में तो देखे होगे ना, ऐसे लहर बनता है, ठीक है, एक छोटा सा वृत्त बनेगा, फिर उससे बड़ा बनेगा, फिर उससे बढ़ेगा, ठीक है, ऐसे बड़ा बड़ा बनता है ना, फिर एक बार बहुत बड़ा बन के खत्म हो जाएगा। तो सोचो ऐसे, अगर तुम पत्थर फेंके, ठीक है, तो सबसे पहले क्या होगा, सबसे पहले एक वृत्त तो बनेगा ही बनेगा, एक वृत्त तो बनेगा ही बनेगा, ठीक है। फिर ये क्या होता है, बढ़ता है ना, एक बार वृत्त बनता है, फिर और बढ़ता है, फिर और बढ़ता है, ऐसे बढ़ता जाता है ना, ऐसे जाता है दूर ना, बढ़ते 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 जाता है ना, ठीक है। तो ये बढ़ेगा, तो मान लो ये आगे जाएगा, इतना होगा, इतना हो जाएगा, ऐसे मतलब ऐसे बढ़ता जाएगा ना। तो जब ये बढ़ेगा तो बोला कि मान लो वृत्त का जो त्रिज्या स्टार्टिंग में कितना हमको नहीं पता, ठीक है? लेकिन जब ये बढ़ेगा, जैसे यहाँ तक हो गया आर, इसके बाद जब बढ़ेगा तो हर हर सेकेंड हर सेकेंड क्या हो रहा है, पाँच सेंटीमीटर बढ़ रहा है। देखो, पाँच सेंटीमीटर, फिर बढ़ेगा पाँच सेंटीमीटर, ठीक है? फिर इसके आगे बढ़ेगा पाँच सेंटीमीटर। तो कहने का मतलब जो पाँच सेंटीमीटर दिया है, ये पाँच सेंटीमीटर किसके परिवर्तन की दर है? तो जब तुम पत्थर फेंके, वृत्त बना, फिर वो बढ़ा, फिर वो बढ़ा, फिर वो बढ़ा, तो जो पाँच पाँच सेंटीमीटर बढ़ रहा है, पाँच सेंटीमीटर बढ़ा, फिर पाँच सेंटीमीटर बढ़ा, फिर पाँच सेंटीमीटर बढ़ा, तो वो त्रिज्या के परिवर्तन का दर है कि भैया हर सेकेंड हर सेकेंड उसकी त्रिज्या जो है पाँच सेंटीमीटर पाँच सेंटीमीटर पाँच सेंटीमीटर बढ़ जा रही है। तो त्रिज्या में परिवर्तन जो है पाँच सेंटीमीटर पर सेकेंड है। क्या है? त्रिज्या में परिवर्तन जो है पाँच सेंटीमीटर पर सेकेंड है। तो जो वो दिया है उसको लिखोगे D R by D T. जो ये D R by D T है ये पाँच सेंटीमीटर पर सेकेंड है। कितना है? पाँच सेंटीमीटर पर सेकेंड। बोलो बात क्लियर है यहाँ तक? जो त्रिज्या में परिवर्तन की दर है वो पाँच सेंटीमीटर पर सेकेंड है। और क्या दिया है? जब उसकी त्रिज्या ऐसे बढ़ते बढ़ते सोचो पाँच सेंटीमीटर तो बढ़ के कहीं ना कहीं आठ सेंटीमीटर होगा ही। जब ऐसे बढ़ेगा तो पाँच छह सात आठ ऐसे कुछ होगा ना बीच में, तो आठ सेंटीमीटर होगा। तो बोला है कि जब आर बराबर, जब आर बराबर आठ सेंटीमीटर है तब उसके क्षेत्रफल में परिवर्तन की दर निकालो ना। तो क्या करेंगे, लिखेंगे क्षेत्रफल का फॉर्मूला सिंपल सा लिख दो। क्षेत्रफल का फॉर्मूला सर होता है पाई आर का स्क्वायर। अब बस इसका avkalan करो। अब इसका avkalan किसके सापेक्ष करोगे, तो इसके लिए सिंपल से बताया, देखो मैं क्या दिया है, हमें दिया है उसके त्रिज्या के परिवर्तन की दर समय के सापेक्ष। तो लिखा है ना पाँच सेंटीमीटर पर सेकेंड। अगर उसके त्रिज्या के परिवर्तन की दर जो दिया है, अगर वो समय के सापेक्ष दिया है ना, अगर भैया ये समय के सापेक्ष दिया है, अगर ये समय के सापेक्ष दिया है, तो ज़ाहिर सी बात है हमें क्षेत्रफल में क्या करना पड़ेगा, क्षेत्रफल में भी समय के सापेक्ष निकालना पड़ेगा। तो इसका समय के सापेक्ष avkalan कर दो, लिख दो D A by D T बराबर यहाँ पे हो जाएगा पाई इंटू टू are, और यहाँ पे आर है तो क्योंकि क्या करना पड़ेगा, D A by D T से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। एंड लास्ट में वो सबका मान रखो फटाक से, तो हो जाएगा पाई इंटू में टू इंटू में आर का मान कितना है, आर का मान है आठ, यहाँ पर रख दो आठ और यहाँ पर रख दो पाँच। सॉल्व करोगे आठ पंजे चालीस, चालीस दोनों अस्सी, कितना हो जाएगा अस्सी, हो जाएगा अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड ये आएगा। उसके क्षेत्रफल में परिवर्तन दर हो जाएगा अस्सी सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड। बताओ क्लियर है, सिंपल है कि नहीं? बस एक बार देखो, अगर समझ लोगे तो ऐसा क्वेश्चन जो भी आएगा फटाक से कर लोगे। आओ अब ये सबसे इजी क्वेश्चन सिंपल जो कि हमारे एग्ज़ाम में आता है। सिंपल से पूछता है कि देखो, या पूछेगा स्पर्श रेखा की ढाल बताओ, या पूछेगा अभिलंब की ढाल बताओ। तो स्पर्श रेखा का ढाल निकालना है तो सिंपल क्या करते हैं, अवकलन करते हैं। अवकलन करने के बाद जिस पॉइंट पर हमें स्पर्श रेखा की ढाल निकालनी होती है वो बिंदु का मान रख देते हैं। और अगर अभिलंब का ढाल पूछता है तो भी काम ही करते हैं, पहले स्पर्श रेखा की ढाल निकालते हैं उस बिंदु पर, फिर उसी का माइनस में उल्टा कर देते हैं, तो हो जाता है अभिलंब का ढाल। तो बताओ, करो इसको, बताओ इसका आंसर कितना आएगा। बोला है कि वक्र वाई स्क्वायर बराबर एक्स के लिए बिंदु x बराबर एक पर ढाल निकालें। ढाल निकालना है, एकदम इजी कॉन्सेप्ट है। अवकलन करो इसका। देखो ऐसे लिखा जाता है, लिखा जाता है दिया है, तो देखो स्टेटमेंट थोड़ा ढंग से करना, ऐसा नहीं कि बस कर दिए हो गया। लिखा जाता है दिया है वाई स्क्वायर बराबर एक्स, ठीक है। फिर लिखेंगे दोनों पक्षों कैसे लिखेंगे, देखो लिखेंगे दोनों पक्षों का, दोनों पक्षों का x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलन करने पर, ठीक है, दोनों पक्षों का x के सापेक्ष अवकलन कर दो। अवकलन करोगे तो कितना हो जाएगा, ये सर जी हो जाएगा two y d y by d x, d y d y by d x, हाँ बराबर कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा ना। तो वहाँ पे कर लो उधर, तो कितना हो जाएगा, तो हो जाएगा डी वाई अपॉन में डी एक्स बराबर कितना है, एक बटा में टू वाई। तो अब क्या करोगे, अब क्या बताएगा इसके बाद क्या क्या करेगा यार, डी वाई अपॉन में डी एक्स का मान तो आ गया एक बटा टू वाई, ठीक है। हमें किस बिंदु पर पूछा है, हमसे पूछा है कि x बराबर एक पर, उसमें तो x है नहीं भैया, अगर इसमें x होता तब ना x बराबर एक रखते हैं और कुछ मान आता है, इसमें तो x है नहीं, तो क्या करेंगे। सुनो भैया देखो, अरे x नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, तुम सोचो अगर हमें x बराबर एक पर ढाल निकालना है तो जस्ट इमेजिन कि ये तो वो तुम्हारा है परवलय, ठीक है, थोड़ा गलत सही है समझ जाना ना, लिखा है कि चलो ये परवलय बना लिए, ठीक है। अब इस परवलय पर सुनो, इस परवलय पर हमको कहां पर निकालना प्रवणता, x बराबर एक पर ना, तो भैया अगर x बराबर एक होगा तो उस पर y का मान भी तो कुछ होगा ना। अब देखो अगर x बराबर मान लो एक, मान लो अगर x बराबर एक यहाँ हो गया, ठीक है, x बराबर एक यहाँ पर है, तो इसके सापेक्ष कोई ना कोई यहाँ पर y भी तो होगा ना। अगर तुम बिंदु लिखोगे तो x का मान एक होगा तो y का मान तो कुछ होगा ना, क्योंकि इस पर जो स्पर्श रेखा जाएगी ऐसे, ठीक है, मान लो अगर हम एक स्पर्श रेखा जस्ट मान लेते हैं कि चलो यार एक स्पर्श रेखा गई यहाँ से, सोच लो ऐसे, मान लो ऐसे गई है, ठीक है, गई है, तो अगर वो इस बिंदु से जा रहा है जहां पर x बराबर एक है, तो क्योंकि सवाल में क्या है कि जो प्रवणता निकालनी है, प्रवणता के फॉर्मूले में y आ गया है, तो हमको y का मान चाहिए, भाई y का मान कहां से आएगा? तो हम बोलेंगे कि अगर जिस बिंदु से वो रेखा जा रही है, अगर हमें उसकी प्रवणता निकालनी है और हमें x का मान दिया है एक, लेकिन हमें हमें चाहिए y का मान, तो y का मान कैसे निकालेंगे? अब अगर ये परवलय से जा रहा है तो अगर इस परवलय पे अगर x का मान एक है तो y का मान कितना होगा? रख दो x बराबर एक पर y का मान कितना आएगा? एक आएगा, प्लस में आएगा ना, ऊपर है तो प्लस में एक ही आएगा भैया, ऊपर है तो प्लस में एक ही आएगा ना, इधर यहीं से जाएगा ना। देखो y का मान प्लस माइनस एक दोनों आएगा, ऊपर भी आएगा नीचे भी आएगा, इधर भी आएगा, ऐसा नहीं कोई होगा, इधर भी आएगा, ऐसे भी तो सकता है, यहां से जाए, अब लिखा नहीं कहां से जाएगा, ठीक है। तो y का मान कितना आएगा? प्लस माइनस एक दोनों आएगा, y का मान कितना आएगा? प्लस माइनस एक दोनों आएगा। लिखना चाहिए किस चतुर्थांश में लिखा नहीं जाना तो कोई दिक्कत नहीं है। तो बोलोगे x बराबर एक पर, ठीक है, इसको मान लो, ठीक है, ऐसे लिखो कि x बराबर एक पर जो y स्क्वायर है, y स्क्वायर बराबर एक होगा, तो y का मान कितना होगा? वन होगा, तो y बराबर कितना आएगा? प्लस माइनस एक आएगा, कितना आएगा? प्लस माइनस एक आएगा। तो एक बार रखोगे y बराबर प्लस एक और एक बार रखोगे माइनस एक, तो तुमको दोनों प्रवणता मिल जाएगी, ठीक है, समझे कि नहीं? बात समझ में आई कि नहीं? जब y का मान आ गया तो उस y के मान में प्रवणता निकालो, एक बार रख दो y बराबर प्लस एक पे उसकी प्रवणता कितनी होगी, ढाल कितनी होगी, और एक बार होगी y बराबर माइनस एक पर, क्योंकि ये रेखा ऐसे भी जा सकती है और ये ऐसे भी तो जा सकती है, हमको कंफर्म थोड़ी है। अगर क्वेश्चन ने बोल देता कि वो प्रथम चतुर्थांश से जा रही है, तब तो y के मान प्लस एक लेते हैं और निकालते हैं प्रवणता, तो प्रवणता आता भैया एक बटा में टू ना, और अगर बोलेगा चौथे से जा रही है तो आएगा माइनस में एक बटा टू, लेकिन अगर कुछ नहीं बोला तो दोनों लिखाओ, लिखो कि प्रवणता जो आएगी, प्रवणता आएगी एक बटा दो और फिर माइनस में एक बटा दो, दोनों आएगी, ठीक है। चलो अभी क्वेश्चन नंबर सिक्स करो। क्वेश्चन नंबर सिक्स बहुत ईजी है, एकदम सिंपल है। बोला है वक्र x square plus y square minus में टू एक्स माइनस में चार वाई प्लस एक बराबर जीरो के किन बिंदुओं पर स्पर्श रेखा एक्स सॉरी वाई अक्ष का समांतर है। अच्छा बताओ, अगर कोई स्पर्श रेखा वाई अक्ष का समांतर होता है तो क्या जीरो होता है? बताओ, पहला वाला जीरो होता है डी वाई अपॉन में डी एक्स, ये होता है जीरो के बराबर, या फिर ये बताओ दोनों में से कौन सा सही होगा?
कौन सा सही होगा? अगर हमें पता है कि अगर कोई वक्र है, ठीक है, उस वक्र के किसी बिंदु पर हम एक स्पर्श रेखा खींचें, अगर वो स्पर्श रेखा, अगर वो स्पर्श रेखा y अक्ष के समांतर होती है तो हम कौन सा केस लेते हैं? पहला वाला केस लेते हैं या फिर दूसरा वाला केस लेते हैं? और ये हम कल बताए थे, ठीक है, ये हम कल बताए थे कि अगर कोई रेखा y अक्ष के समांतर है तो उसमें हम किसको करेंगे ज़ीरो के बराबर। तो अगर y अक्ष के समांतर है तो x ऊपर रहेगा, तो dx अपॉन में dy बराबर ज़ीरो। और अगर x अक्ष के समांतर होता है तो y ऊपर होता है, बोलते हैं dy अपॉन में dx बराबर ज़ीरो। तो अगर ये बोला है कि y अक्ष के समांतर है, इसका मतलब हम लोग इस वाले को यूज़ करेंगे, बोलेंगे dx अपॉन में dy बराबर ज़ीरो और उसी को लेकर सॉल्व करेंगे तो हमें बिंदु मिल जाएगा। तो बिंदु मिलेगा, उसके लिए क्या करना पड़ेगा, फलन का avkalan लिखोगे दिया है, ठीक, सबसे पहला काम क्या लिखोगे, दिया है। लो ये हो जाएगा तुम्हारा x square plus y square minus में टू एक्स माइनस में चार वाई प्लस एक बराबर ज़ीरो। फिर यहाँ पे क्या लिखोगे, आँख बंद करके लिख दोगे दोनों पक्षों का, ये तो लिखना है बार बार, ठीक है, दोनों पक्षों का x के सापेक्ष, x के सापेक्ष avkalan करने पर, ये तुम्हें लिखना ही पड़ेगा, ठीक है, नहीं लिखोगे तो नंबर कट जाएगा, ध्यान देना, ठीक है। तो ये हो जाएगा टू एक्स प्लस में टू वाई और ये हो जाएगा डी वाई अपॉन में डी एक्स, ठीक है, माइनस में टू हो जाएगा, माइनस में चार, ठीक है, माइनस में टू माइनस में चार डी वाई अपॉन में डी एक्स प्लस में ज़ीरो, वन का avkalan ज़ीरो, खत्म कहानी, इतना आ जाएगा, ठीक है। अब देखो डी वाई अपॉन में डी एक्स को एक साइड रखो और डी वाई अपॉन में डी एक्स को एक साइड रखो, ये कॉमन करो, इसमें से टू वाई कॉमन हो जाएगा, इसमें चार बचेगा बराबर, उस साइड भेज रहे हैं तो उस साइड भेजेंगे, माइनस टू है तो प्लस टू हो जाएगा, माइनस टू है तो भैया माइनस में टू एक्स हो जाएगा, क्लियर है। चलो ये जाएगा डी वाई अपॉन में डी एक्स बराबर, देखो टू कॉमन कर रहे हैं ना, अगर टू कॉमन करेंगे तो आएगा वन माइनस एक्स, नीचे भी टू कॉमन करेंगे तो ये कितना हो जाएगा वाई माइनस टू, है ना, x square plus y square minus में टू एक्स माइनस में चार वाई, इतना हो गया, अब ये कट जाएगा, ठीक है, इसको ऐसे काट दो तो से टू कट जाएगा, सही है, इतना आ जाएगा ना। और हमें निकालना क्या है, हमको देखो, हमको पता है कि अगर ये y अक्ष के समांतर है तो हमें dx अपॉन में dy का मान चाहिए ना। तो ये देखो था अवकलन किए तो two x two x two y minus two minus चार हो जाएगा, हम्म, ठीक है। तो उल्टा कर दो, इसको उल्टा करो, उल्टा करोगे तो कितना हो जाएगा, हो जाएगा डी एक्स अपॉन में डी वाई बराबर y माइनस टू बटे में कितना, two minus x, one minus x, ठीक है, सॉरी वन माइनस एक्स, इतना कर लो, कर लिया ना। अब देखोगे चूंकि दिया है, देखोगे चूंकि, देखोगे दिया है, चूंकि दिया है, देखो देखोगे चूंकि दिया है स्पर्श रेखा, स्पर्श रेखा वाई अक्ष, क्या बोलेंगे, वाई अक्ष के समांतर है, क्या बोलेंगे, वाई अक्ष के समांतर है, इसलिए, इसलिए डी एक्स अपॉन में डी वाई सर जी जीरो के बराबर कर दीजिए, लो भैया कर देते हैं। तो यहाँ से हमको क्या मिल जाएगा, यहाँ से मिल जाएगा y माइनस टू बटे में वन माइनस एक्स बराबर जीरो, ठीक है। क्रॉस मल्टीप्लाई होगा, ये जीरो हो जाएगा, आएगा y माइनस टू बराबर जीरो, कितना जाएगा y माइनस टू बराबर जीरो और आ जाएगा y बराबर टू, ठीक है, कितना आ जाएगा y बराबर टू आ जाएगा बस, ठीक है। बोलोगे y बराबर टू पर, y बराबर टू पर जो वक्र लिखा है ना, वक्र मान रखो, देखो हो जाएगा x का स्क्वायर प्लस में टू का स्क्वायर माइनस में टू एक्स माइनस में four into two plus one, solve करना पड़ेगा ना। अरे y बराबर टू आया तो y बराबर टू जो तुम्हारा वक्र दिया ना, इसी वक्र के, इसी वक्र में y बराबर टू रखेंगे, सॉल्व करेंगे तो हमें x मान मिलेगा, तो रख दो। और y का स्क्वायर माइनस में चार वाई प्लस में एक है, तो देखो वही कर देंगे, इसी को सिंप्लीफाई कर लो, हो जाएगा x का स्क्वायर माइनस में कितना टू एक्स, देखो ये कितना हो जाएगा चार दूना आठ ना, चार दूना आठ प्लस एक हो जाएगा माइनस सात, माइनस सात प्लस चार तो कितना हो जाएगा माइनस में तीन आएगा ना, क्योंकि चार एक पाँच हो जाएगा, तो तीन आएगा बराबर जीरो। अब इसको फैक्टर कर लो, अब उम्मीद करेंगे फैक्टर तो करने आएगा तुम लोगों को ना, अगर फैक्टर करोगे तो अच्छे से करना भैया। देखो लिखोगे एक्स स्क्वायर माइनस में तीन एक्स प्लस में एक एक्स माइनस में तीन बराबर जीरो, ऐसे करना, ऐसे नहीं डायरेक्ट कर देना हमारी तरह, ऐसे करोगे फिर आराम से कॉमन करोगे, कॉमन करके फैक्टराइज कर लो बढ़िया से, ठीक है। लो एक्स कॉमन करोगे तो बचेगा एक्स माइनस तीन, ठीक है, प्लस वन कॉमन करोगे तो बचेगा एक्स माइनस तीन, ठीक है, हो जाएगा एक्स माइनस तीन और x plus one, x minus तीन और एक्स प्लस वन बराबर जीरो, तो बोलोगे एक्स माइनस तीन बराबर जीरो, तो एक्स बराबर तीन आ जाएगा, ठीक है, तो एक बिंदु तीन से मिलेगा, फिर बोलोगे या, क्या बोलोगे या एक्स प्लस वन बराबर जीरो होगा तो एक्स बराबर मिलेगा माइनस एक, ठीक है, तो बोलोगे अतः, अतः बिंदु कितना, एक बार तीन कॉमा दो, तीन कॉमा दो ही है ना, वाई का मान कितना था, दो था, हाँ, तो तीन कॉमा दो तथा माइनस एक कॉमा दो है, ऐसे बिंदु निकालेंगे। एक बार फिर से लाइन से देख लो सभी लोग, एक बार फिर से लाइन से देख लो, ठीक है। देखो बस स्टेप याद रहे, अगर बोला था कि इस वक्र के किसी बिंदु पर, मतलब किसी बिंदु पर इस स्पर्श रेखा जा रही है, वो जो स्पर्श रेखा है वो क्या है, वो वाई अक्ष का समांतर है, तो तुरंत दिमाग में आना चाहिए कि अगर कोई रेखा वाई अक्ष के समांतर होती है तो वहां पे dx अपॉन में dy बराबर जीरो होता है, तो हमें क्या करना पड़ेगा, जो वक्र दिया है उस वक्र का कर दो अवकलन, उस वक्र का अवकलन करने के बाद निकाल लो dy अपॉन में dx का मान, dy अपॉन में dx का मान निकालो, और मान निकालने के बाद बस उसको जीरो के बराबर कर दो, क्या कर दो, जीरो के बराबर कर दो, मान निकाले, उल्टा किए, जीरो के बराबर कर दिए, यहां से क्या मिल जाएगा हमें, x का मान मिल जाएगा, y का मान मिल जाएगा, y का मान आ गया, वक्र में रख दो, सॉल्व कर दो, ठीक है, तुम्हें x का मान मिल जाएगा। अब जो x का मान आया है उससे पेयर बना के क्या करो, मान निकालो, किसका भैया, किसका निकालोगे, बिंदु का, और क्या ना। चलो अब इस सवाल को करके दिखाएगा, बताओ इस सवाल को अगर तुम लोग कर लोगे सही सही समझ जाएंगे हाँ कुछ पढ़े लिखे हो, एकदम सिंपल है, एकदम सिंपल है। पहले से तो बताओ, अच्छा अगर तुमसे पूछा जाए कि अगर रूट में zero point zero three seven लिखा है, अगर पूछ दे कि बताओ इसमें x और डेल्टा x का मान कितना लेंगे, तो क्या सबका आंसर आएगा, बताओ एक बार। X का मान और डेल्टा x का मान कितना आएगा, ठीक है, जो जो सही बता देगा समझेंगे भैया खतरनाक तुम लोग कुछ तो पढ़े हो, ढंग से पढ़े हो ना।
और अगर मेरा वन शॉट लेक्चर देखे होगे तो उसमें बताएँ कि कैसे निकालना है, कैसे पहचानना है ना। बताओ x बराबर क्या मानेंगे? देखो हम लोग x बराबर ऐसा कुछ मानते हैं जिसका कोई एग्जैक्ट वैल्यू मिल जाए। अगर लिखा है 0.037 तो अगर किसी के दिमाग में आ रहा है सर जी हम लोग x बराबर मान लेंगे 0.036, भैया अगर तुम x बराबर 0.036 मान लोगे, अगर तुम इसका फिर रूट निकालोगे, रूट निकालोगे तो कहाँ इसका रूट निकलेगा? 0.036 किसका रूट होता है? किसी का नहीं होता है। ध्यान दो, अगर तुम 0.6 का रूट निकालोगे, मतलब अगर तुम इसका स्क्वायर करते हो तो वो आता है 0.36 आता है। और अगर 0.06 का करोगे तो 0.0036 होता है, ठीक है। और हम बताए थे कि अगर कभी भी, अगर तुम्हें कभी भी वर्गमूल लेना है या अगर तुम कभी भी स्क्वायर करते हो तो स्क्वायर करने के बाद जो भी आंसर आता है उसमें डेसिमल के बाद या तो होता है दो डिजिट, या तो होता है चार डिजिट, या तो होता है छह डिजिट। दो चार छह ऐसे होना चाहिए। इवन संख्या मतलब सम संख्या होनी चाहिए। अगर विषम होगा तो वो वर्गमूल बनेगा ही नहीं, ठीक है। दशमलव के बाद सम संख्या होनी चाहिए, मतलब जो अंकों की संख्या है वो सम होनी चाहिए, मतलब दो ठो या चार ठो या छह ठो, तभी उसका वर्गमूल बनेगा, नहीं तो नहीं बनेगा। देखो ये देख के लग रहा होगा कि हाँ ये छत्तीस है, सैंतीस है, तो सर जी छत्तीस ले लीजिए, छत्तीस छह का होता है। लेकिन अगर जीरो पॉइंट, अगर जीरो पॉइंट छत्तीस लेंगे तब ना काम बनेगा, या फिर zero point zero three six लेंगे तब काम बनेगा ना। मतलब या तो दो अंक में होता है। अगर लिखा होता है जीरो पॉइंट थ्री सेवन, अगर ये लिखा होता है जीरो पॉइंट थ्री सेवन तो हम लोग इसको मान लेते और जीरो पॉइंट जीरो वन बच जाता। अगर इतना लिखा होता, मान लो अगर जीरो पॉइंट जीरो जीरो ऐसे लिखा होता तो इसको मानते, तब इसको एक्स मानते, तब ना होता। यहाँ पे नहीं होगा, यहाँ पे गलती मत करना, ठीक है। तो यहाँ पे क्या मानोगे, तो देखो सबसे पहले क्या करोगे, अगर सर हमें इसे वर्गमूल बनाना है तो इसको हम पहले चार अंक में सोचेंगे। तो चार अंक में जब सोचोगे तो ये हो जाएगा zero point zero three seven zero. इसको तुम्हें 370 सोचना पड़ेगा, क्योंकि अगर ये 370 होगा, अगर ये 370 होगा तो बोलोगे कि अगर सर zero point zero point zero तीन सौ इकसठ होगा तो ये 19 का होता है तो जीरो पॉइंट एक नाइन आंसर आ जाएगा। ये बात समझ में आई कि नहीं? क्योंकि तीन सौ इकसठ उन्नीस का होता है ना, अट्ठारह का होता है तीन सौ चौबीस, सत्रह का होता है दो सौ नवासी और उन्नीस का होता है तीन सौ इकसठ, तो उन्नीस, उन्नीस का होता है तीन सौ इकसठ, एक अंक रहेगा तो दो अंक पे आएगा, दो अंक होगा तो चार अंक पे आएगा। ये बात। तो हमें क्या मानना पड़ेगा, हमें मानना पड़ेगा कि माना ये तथा, तथा x बराबर zero point zero three six one मानना पड़ेगा। और बता दो तब डेल्टा x बराबर कितना होगा, कोई बताएगा? तो डेल्टा x बराबर कितना होगा, अगर हम लोग मान लेंगे x बराबर zero point three six one तो डेल्टा x इक्वल टू क्या होगा, चलो अब बताओ, देखिए कितने लोग कर पाते हो। डेल्टा x बराबर कितना होगा, फटाक से बताओ।
देखो भैया एक बार बता दे, एक बार बता दे, रफ कार्य है ये, ठीक है। ये याद करना कि यार हम हमेशा हमें x प्लस डेल्टा x करने पर, ठीक है, x प्लस डेल्टा x करने पर जो सवाल दिया रहे उतना आना चाहिए। मान लो ये पूरा पूरा लिख दिए, ठीक है। तो यहाँ पे अगर इसका मान लिए, इसका मान तो पता ही है, उधर जाएगा तो घट जाएगा, तो डेल्टा एक्स बराबर कितना होगा भैया, zero point zero three seven zero minus में कितना, जीरो पॉइंट से। अब घटा लो, घटाओगे तो कितना आएगा, zero point zero zero nine आएगा, ठीक है, इतना आएगा। तो x का मान होगा जीरो पॉइंट जीरो तीन सौ इकसठ और उसका मान होगा जीरो पॉइंट जीरो नाइन, और सॉरी तीन अंक होगा ना, तीन टू जीरो लगेगा ना, सॉरी तीन टू जीरो लगेगा ना, तीन टू जीरो होगा, उसके बाद नाइन आएगा भैया, तीन ठो होगा जीरो, उसके बाद नाइन आएगा ना, घटाओगे ना, ऐसे नहीं घटाए, ठीक है, अब सही है ये बात। अब बस लगा दो फॉर्मूला, तुम्हारा फॉर्मूला क्या होता है, फॉर्मूला होता है sir ji f of x plus delta x का जो फॉर्मूला होता है वो फॉर्मूला होता है एफ ऑफ एक्स प्लस में क्या होता है डेल्टा एक्स इंटू में एफ डैश एक्स। बस इसी फॉर्मूले को लगाओ, आंसर पाओ आओ। तो अगर दोनों का सर प्लस करेंगे तो भी आएगा zero point zero three seven हमारा आंसर आ जाएगा, और यहाँ पे अगर रखेंगे एक्स का मान तो हो जाएगा f of three zero three six one हो जाएगा, जीरो थ्री सिक्स वन हो जाएगा, प्लस में डेल्टा एक्स का मान कितना था, जीरो पॉइंट सर तीन ठो जीरो था, तीन ठो जीरो था ना भैया, तीन ठो जीरो था, उसके बाद नाइन था, इंटू में एफ डैश एक्स का मान कितना होता है वन बाई रूट एक्स हो जाएगा, क्योंकि एक्स क्या था, मतलब जो एफ एक्स था वो था रूट एक्स, उसका avkalan वन टू रूट एक्स हो जाएगा। बस इसका मतलब कितना हो जाएगा रूट में zero point zero three seven, और इसका मान कितना हो जाएगा रूट में zero point zero three six one, और ये तो ऐसे ही हो जाएगा zero point zero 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 nine into में वन अपॉन में टू इंटू में रूट में जीरो पॉइंट जीरो जीरो। देखो बस अब इसे ही सॉल्व करो, बताओ आंसर कितना आएगा। अब इसे ही सॉल्व करो फटाक से, देखो आय करेंगे ये कितना हो जाएगा zero zero point zero three seven फटाक से, ठीक है। ये करोगे तो कितना आएगा जीरो पॉइंट वन नाइन आ जाएगा, प्लस में कितना हो जाएगा देखो zero point zero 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 nine हो जाएगा, और अपॉन में two into zero point one nine होगा, ठीक है। थोड़ा डेसिमल में समझ जाना, अब उम्मीद करेंगे इतना तो तुम लोग कर ही लोगे, ठीक है। बस स्टार्टिंग का जो बेस था वो हमको समझाना था, वो समझ गए हो तो उम्मीद करेंगे अब सब तो दिमाग में घुस ही जाएगा।
ठीक है, चलो तो तुम लोग करना घर पे आराम से बढ़िया से। ज़ीरो पॉइंट थ्री एट हो जाएगा। अब चाहो तो आराम से इसको भाग देना, भाग दे करना, हम तुम लोग के भरोसे छोड़ दे रहे हैं। ये आगे तुम लोग की ज़िम्मेदारी है, बस करके दिखा देना कि आंसर कितना आएगा। ठीक है, और चाहो तो लास्ट में अपना आंसर कमेंट बॉक्स में कमेंट कर सकते हो, हम देख लेंगे, जिसका भी सही रहेगा उसका नेक्स्ट वीडियो में भैया हम लोग नाम ले जाएगा, चलो भैया ये अच्छा किया है ना, खतरनाक देखा जाएगा कौन बढ़िया आंसर दिया है। वैसे भी हम देख लेंगे तो पहचान जाएँगे किसको जानते हैं किसको नहीं जानते हैं। चार से गुणा करोगे तो सर जी तो हो जाएगा नौ, ये हो जाएगा अड़तीस सौ। ठीक है, अब आराम से भाग कर दो। ठीक है, आराम से भाग कर सकते हो, नौ को अड़तीस सौ से भाग कर दो, या देखो नौ को अड़तीस से भाग करो, सौ अलग कर लो, जो ये लिखा है ना इसको इंटू में सौ रहने दो। ठीक है, और जब ऊपर तुम गुणा करोगे तो ऊपर क्या करोगे सर, ऊपर चार जीरो और नीचे भी चार जीरो। ठीक है ना भैया, दशमलव क्या करना है, दशमलव को हमें जो दशमलव है उससे हमें चार अंक आगे लेके जाना है। देखो ये चार जीरो तो देखो एक अंक, दो अंक, तीन अंक, चार अंक, सबसे लास्ट में चला जाएगा चार जीरो। इसमें तो केवल केवल क्या करना था हम लोग को, एक अंक और दो अंक, केवल दो अंक आगे जाएगा ना, दो अंक आगे लेके जाएँगे और उसका दो जीरो बच जाएगा। मतलब देखो अगर दो अंक जाना है तो केवल हमको दो जीरो चाहिए ना, दो जीरो मतलब सौ से काम चल जाएगा, दो जीरो बचेगा, मतलब इंटू में सौ बच जाएगा। अब आराम से तुम इसको भाग देना, ठीक है, इसको भाग देके फिर आराम से सौ से भाग करके जोड़ देना, आ जाएगा आंसर। चलो, और चाहो तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बता सकते हो। अब देखो सेम सवाल ये भी है, सेम सवाल ये भी, इसको भी तुम लोग कर लेना, ठीक है। ये क्या मानोगे, बोलोगे माना सर जी एफ एक्स बराबर कितना, एफ एक्स बराबर कितना, एक्स के पावर एक बटा चार। तो भैया यहाँ भी यही करोगे, माना एफ एक्स बराबर कितना। अब देखो सिंपल सा काम वही कि मानोगे सर जी एक्स बराबर क्या होगा, बता, बस यही बताओ दो कि भैया एक्स बराबर क्या होगा, तो किसके पावर एक बटा चार का मान होगा इक्यासी, ठीक है, तो तीन का होता है, तीन का कैसे होता है, तो इक्यासी मानोगे और जो डेल्टा एक्स कितना बच जाएगा, एक बच, बस। चलो बता दो इसका मान कितना आएगा, अच्छा एक बार सब लोग बताओ, एक बार सभी लोग बताओ इसका मान कितना आएगा, ठीक है। देखो आंसर जब भी आएगा तीन दशमलव कुछ करके आएगा, ठीक है, क्योंकि अगर बयासी के पावर एक बटा चार है तो तुमको पता है कि अगर इक्यासी के पावर, भैया देखो ये सब आना चाहिए, अगर इक्यासी के पावर एक बटा चार होता है तो आंसर आता है तीन, तो अगर बयासी के पावर एक बटा चार, जाहिर बात है कि आंसर जो आएगा तीन दशमलव कुछ करके आएगा। अब कितना आएगा वो तुम्हें करना पड़ेगा, और दशमलव के चार स्थान तक तुम्हें भाग देना है, फिर उसे राउंड ऑफ करके दशमलव के तीन स्थान तक एग्जैक्ट आंसर लिखना है, ठीक है। तो जब भी भाग देना तो दशमलव के चार स्थान तक भाग देना, दशमलव के चार स्थान तक भाग देने के बाद चौथे वाले अंक का राउंड ऑफ कर देना, ठीक है, बस फिर आंसर आ जाएगा।
जो फॉर्मूला बताए थे ना, जो फॉर्मूला बताए थे, ये फॉर्मूला लिखना है, सबका मान रखना है, ऐसे करना, सॉल्व करोगे, अवकलन करोगे अवकलन करोगे, एक बटा चार आएगा आगे, एक्स के पावर तीन बटा चार हो जाएगा, बटे में आएगा, फिर एक्स के पावर तीन बटा चार को सॉल्व करोगे। अब अगर देखो एक्स के पावर तीन बटा चार रहेगा तो उसे लिखोगे एक्स के पावर एक बटा चार के पावर तीन, फिर सॉल्व करना, बताना कितना आंसर आएगा, देखेंगे। अब ये क्वेश्चन है, देखो बोला है कि जांच करें कि क्या फलन x के पावर एक बटा एक्स का महत्तम मान या न्यूनतम मान है, और यदि हो तो निकालो। चलो, अगर x के पावर एक बटा एक्स लिखा है तो इसका महत्तम मान या न्यूनतम मान जो भी तुमको बताना है, इसका मतलब क्या करना पड़ेगा, इसमें दो काम करना पड़ेगा। पहले करना पड़ेगा फलन का अवकलन, अवकलन करके उसमें जीरो के बराबर करेंगे। अब क्योंकि हमें पता करना है कि फलन का महत्तम मान मिलेगा कि न्यूनतम मान मिलेगा, उसके लिए हमको उसके द्वितीय अवकलज में, द्वितीय अवकलज में x का मान रखना पड़ेगा। X का मान रखने पर अगर द्वितीय अवकलज आया माइनस में तो बोलोगे महत्तम है, और अगर x का मान रखने पर द्वितीय अवकलज आ गया प्लस में तो बोलोगे न्यूनतम है। चलो करो, सब लोग बताओ, सबसे पहले सब लोग बताएगा कि x का मान कितना आएगा। सब लोग सबसे पहले बताओ कि इसको जब हम लोग सॉल्व करेंगे तो x का मान कितना आएगा, और x का मान कैसे निकालते हैं, मतलब क्रिटिकल पॉइंट कैसे निकालते हैं, फंक्शन दिया होता है उसका करते हैं अवकलन, और एक बार अवकलन करके जो प्रथम अवकलज होता है उसी को जीरो के बराबर करके सॉल्व करते हैं तो हमें x का मान मिलता है। चलो करो फटाक से आओ, ठीक है। लिखोगे दोनों पक्षों का लॉग लेने पर तो लॉग वाई बराबर कितना हो जाएगा, एक बटा एक्स इंटू में लॉग एक्स हो जाएगा, ठीक है। फिर लिखोगे दोनों पक्षों का, देखो लिखना जरूर है, ठीक है। यहाँ पे लिखोगे दोनों पक्षों का लॉग लेने पर, यहाँ पे लिखोगे दोनों पक्षों का, ठीक है, दोनों पक्षों का, ठीक है, दोनों पक्षों का x के सापेक्ष, x के सापेक्ष अवकलन, अवकलन करने पर दोनों पक्षों का x सापेक्ष अवकलन करो, एक बटा वाई, ठीक है, तो फिर आ जाएगा एक बटा वाई डी वाई अपॉन में डी एक्स। तो वहां पे अवकलन करेंगे क्या बोलोगे, बोलोगे पहला फलन, ठीक है, इंटू में दूसरे फलन का अवकलन प्लस दूसरा फलन, ठीक है, इंटू में पहले फलन का अवकलन। याद है ना फॉर्मूला, अगर ये दो फलन है एक बटा एक्स इंटू में लॉग एक्स, तो फॉर्मूला क्या होगा, पहला फलन दूसरे फलन का अवकलन प्लस दूसरा फलन इंटू पहले फलन का अवकलन, ठीक है। चलो तो यहाँ से मिल जाएगा डी वाई अपॉन में डी एक्स बराबर जीरो, क्लियर है। तो यहाँ पर हो जाएगा वाई ब्रैकेट में, तो यहाँ पर हो जाएगा एक्स का स्क्वायर माइनस में, ठीक है, लॉग एक्स अपॉन में कितना एक्स का स्क्वायर, तो यहाँ से क्या मिल जाएगा हमको, मिल जाएगा डी वाई अपॉन में डी एक्स बराबर हो जाएगा वाई, इसको ऐसे ही कर लो, वन माइनस में कितना लॉग एक्स अपॉन में एक्स स्क्वायर।
बस तो यही करना है, ठीक है। वन अपॉन में एक्स इतना इतना कर लेंगे। अब देखो क्या करना है, एक बार तो कर लिया अवकलन, अगर एक बार अवकलन कर लिए तो तुमको पता है कि सर जी प्रथम अवकलज को जीरो के बराबर करके हमें x का मान निकालना है, ठीक है। लेकिन हमें जो x का मान निकाल के उसे द्वितीय अवकलज में रखना भी तो है ना, तो हम साथ साथ दोनों कर लेते हैं, मतलब प्रथम बार अवकलन और द्वितीय बार अवकलन दोनों साथ में कर लो। तो एक बार की अवकलन इसी का दोबारा कर लो, लिखो पुनः x के सापेक्ष अवकलन करने पर, लिख लो पुनः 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 दोनों पक्षों का x के सापेक्ष अवकलन करने पर, ठीक है। पुनः कर दे रहे भैया, देख लो। तो यहाँ पे करोगे तो कितना हो जाएगा, देखो यहाँ पे लगाओ प्रथम इंटू से द्वितीय वाला, ठीक है, क्या बोलोगे प्रथम फलन, ठीक है, इंटू में द्वितीय फलन का अवकलज। लो भैया कर दिए, कोई दिक्कत नहीं हमको ना। और उसके बाद प्लस, प्लस करेंगे द्वितीय फलज या द्वितीय फलन, द्वितीय फलन हो जाएगा इंटू में प्रथम फलन का अवकलन। देख लो आराम से, देखो फर्स्ट इंटू सेकंड है तो बोलेंगे पहला फलन इंटू में दूसरे फलन का अवकलन, ठीक है, प्लस दूसरा फलन इंटू में पहले फलन का अवकलन। कर लेते हैं अवकलन, चलो अवकलन कर भी लेते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, बस थोड़ा सा सिंप्लीफाई कर लो इसको, ठीक है। यहाँ पे अवकलन करोगे तो कितना हो जाएगा, देखो बोलोगे अंश इंटू हर का अवकलन, तो देखो क्या बोलोगे हर का स्क्वायर, ये बोलते हैं ना हर का स्क्वायर इंटू में क्या होता है हर, हर इंटू में देखो अंश का अवकलन, अंश का अवकलन हो जाएगा, ठीक है, प्लस अंश, अंश इंटू हर का अवकलन, अंश और हर का फॉर्मूला लगा दोगे। और इधर तो ऐसे रहने दो, इधर तो कोई दिक्कत है नहीं वैसे, इसको ऐसे रहने दो, वन माइनस में कितना लॉग एक्स अपॉन में एक्स स्क्वायर, और ये हो जाएगा डी वाई अपॉन में डी एक्स। एकदम सिंपल, एकदम इजी ना, देख लो। अब थोड़ा सा इसको और सिंप्लीफाई कर ले, थोड़ा सा ज़्यादा नहीं, थोड़ा सा बस हल्का सा और कर लेते हैं। यहाँ पे मल्टीप्लाई करके देख लो कितना आ रहा है। अगर सॉल्व करेंगे तो कितना हो जाएगा, यहाँ पे हमारा मिल जाएगा d two y, d two y upon में डी एक्स स्क्वायर बराबर कितना मिल जाएगा, ये हो जाएगा वाई चाहो तो यहाँ पे y का मान सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। Y का मान कितना था, एक्स के पावर एक बटा एक्स के पावर एक बटा एक्स था, लिख दिए। और यहाँ पे कितना हो जाएगा, एक्स के पावर चार। देखो अगर हम लोग इसका इससे मल्टीप्लाई करेंगे तो हो जाएगा एक्स स्क्वायर कट जाएगा, बचेगा माइनस में एक्स, क्या बचेगा माइनस में एक्स, तो यहाँ पे हो जाएगा माइनस एक्स बच जाएगा, फिर प्लस हो जाएगा, प्लस की माइनस होता है जी, यहाँ पे डिवाइड है ना, तो डिवाइड में होता है माइनस, डिवाइड में तो माइनस होता है ना, डिवाइड में होता है सर जी माइनस, लो भैया। तो अगर माइनस होगा तो कितना हो जाएगा, मल्टीप्लाई करेंगे तो आएगा माइनस में two x, minus two x plus में आएगा टू एक्स लॉग एक्स, ठीक है, कितना हो जाएगा माइनस में टू एक्स फिर प्लस में टू एक्स इंटू में कितना आएगा लॉग एक्स बटा में कितना एक्स के पावर चार। चलो भैया कर देते हैं, हो जाएगा एक्स स्क्वायर। ये दो बार अवकलन पूरा करना पड़ेगा, ठीक है, दो बार अवकलन जो है इसको पूरा करके तुम समीकरण नंबर बना लो, ठीक है। करके दिखाना है हल्का सा, बस करके दिखा दो, कोई परेशानी वाली बात नहीं है। ये हो गया तुम्हारा, ठीक है। और देखो अगर तुम चाहो तो देखो सबसे एक्स कॉमन कर लो, ठीक है। देखो यहाँ से एक्स कॉमन किए, यहाँ से एक्स कॉमन किए, यहाँ से एक्स कॉमन किए, एक्स कॉमन आएगा, कट जाएगा, बचेगा नीचे एक्स पावर तीन, माइनस एक माइनस दो हो जाएगा माइनस तीन, हो जाएगा माइनस तीन, माइनस में टू लॉग एक्स हो जाएगा, ठीक है, बटे में आ जाएगा एक्स के पावर तीन, ठीक है। हम तो ये कह रहे हैं कि माइनस भी कॉमन कर लो, ठीक है। अगर हम माइनस भी कॉमन कर लेना, देखो अगर माइनस कॉमन कर ले तो देखो आ जाएगा माइनस में, माइनस में एक्स के पावर एक बटा एक्स हो जाएगा, ठीक है। देखो ये हो जाएगा प्लस प्लस माइनस, ठीक है, तो हो जाएगा प्लस एक प्लस दो हो जाएगा प्लस तीन हो जाएगा माइनस, ये हो जाएगा टू लॉग एक्स हो जाएगा, नीचे कितना हो जाएगा एक्स के पावर तीन। समझ में आया कि नहीं बताओ, क्या सबको समझ में आया बताओ, क्या जो हम लिखे हैं वो सबको समझ में आया है बताओ। हम माइनस कॉमन कर लिए, ठीक है, हम क्या किया देखो माइनस माइनस ये प्लस था, माइनस कॉमन कर लिए। अगर हम सबसे माइनस कॉमन कर लेंगे, माइनस एक्स कॉमन करेंगे, देखो यहाँ से देखो एक्स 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 कॉमन किए तो एक्स ये वाला एक्स कट के एक्स के पावर तीन बचेगा, माइनस कॉमन कर लिए तो हो जाएगा प्लस एक प्लस दो हो जाएगा प्लस तीन, यहाँ प्लस था तो हो जाएगा माइनस, माइनस दो लॉग एक्स, इतना आ जाएगा। समीकरण नंबर दो बन गया, इतना करना पड़ेगा। अब देखो द्वितीय अवकलज में इतना तो करना पड़ेगा थोड़ा सा, ठीक है। देखो एक बार अवकलन करने पे तो प्रथम बार अवकलन बहुत सिंपल था, आराम से कर लिए। जो दूसरी बार अवकलन किया थोड़ा सा लंबा पड़ा, और कभी कभी ऐसा लंबा हो सकता है, लेकिन तुम्हें पूरा करना है, लेकिन सही से करना है, तो आराम से स्टेप को फोकस करना, सही से करोगे आंसर अपने आप आ जाएगा। एंड उसके बाद क्या करना है, लिखना है फलन के उच्चतम अथवा निम्नतम मान के लिए, लिखोगे फलन के, ठीक है, उच्चतम, ठीक है, उच्चतम अथवा निम्नतम, निम्नतम मान के लिए। तो फलन के उच्चतम अथवा निम्नतम मान के लिए क्या करेंगे, जो उसका प्रथम बार अवकलज है डी वाई अपान में डी एक्स, उसे कर देंगे ज़ीरो के बराबर। और जो इसका प्रथम बार अवकलन था वो क्या था, y इंटू में one minus log x upon में एक्स स्क्वायर। लो भैया लिख देते हैं y इंटू में one minus log x upon में एक्स स्क्वायर बराबर ज़ीरो, ठीक है। तो यहाँ से हमको मिल जाएगा वन माइनस लॉग एक्स बराबर कितना, ज़ीरो, ठीक है। अब सब लोग बताओ इसको सॉल्व करके कि x का मान कितना आ जाएगा। अगर वन माइनस लॉग एक्स बराबर ज़ीरो है तो इसको अगर हम उस साइड लेके जाएँगे तो बनेगा कितना, लॉग एक्स, और जो ये वन लिखा है इसको लिख सकते हैं e बराबर कितना, लॉग एक्स, तो इट मीन्स हमको मिल जाएगा भैया x बराबर e लो, ठीक है। तो x बराबर कितना आ गया, e आ गया, ठीक है। मतलब जब dy अपॉन में, सुनो, जब dy, इधर देखो, dy अपॉन में dx को जब हम ज़ीरो के बराबर किए तो x का मान कितना आ गया, e। या हम लोग ये बोल सकते हैं कि x बराबर e पर dy अपॉन में dx का मान सर ज़ीरो के बराबर होगा, ठीक है, वो तो ठीक है आ गया। अब इसके बाद हम लोग क्या करते हैं, हम लोग बोलते हैं कि बताओ कि भैया x बराबर x बराबर e पर जो इसका जो द्वितीय अवकलज है डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर, इसका मान कितना आएगा, तो डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर का जो मान आएगा वो आएगा ज़ीरो से छोटा, ठीक है। करके देख लो एक बार, ठीक है, कि अगर सर जी हम लोग x बराबर e रखेंगे तो आंसर कितना आएगा। देखो आओ, ये द्वितीय अवकलज है, अगर हम लोग x बराबर e लेंगे तो ये तो पता है कि जो प्रथम अवकलज है dy अपॉन में dx वो तो ज़ीरो है, तो ज़ीरो इंटू दिस खत्म हो जाएगा पूरा ज़ीरो। अब अगर हम लोग x बराबर e रखेंगे देखो तो ये जाएगा लॉग e, लॉग e का मान होता है वन, तो हो जाएगा टू, तीन में से जाएगा दो, तो कितना बचेगा एक, यहाँ मतलब प्लस एक आएगा ना, प्लस एक, और ये है क्यूब, तो e के पावर तीन, e का मान होता है टू पॉइंट सेवन समथिंग होता है ना, तो अगर e के पावर तीन रहेगा तो इसका मान कुछ ना कुछ आएगा, कुछ ना कुछ तो आएगा ही ना, तो कुछ ना कुछ आएगा, मतलब प्लस में रहेगा। तो ये जो ब्रैकेट के अंदर है, ये ब्रैकेट के अंदर सॉल्व करने पे ऊपर होगा एक बटा में e के पावर तीन, मतलब ये प्लस में रहेगा, ये तो पूरा खत्म हो गया है, ये प्लस में है और यहाँ पर भी e के पावर एक बटा ई, तो ये भी प्लस में रहेगा, e प्लस में e प्लस में, लेकिन ये आगे आ गया माइनस में, ठीक है। तो माइनस का जब प्लस से मल्टीप्लाई होगा तो आंसर आएगा माइनस में, माइनस में आएगा, तो इसका मतलब टोटल किसमें आएगा, माइनस में आएगा, इसलिए बोल रहे हैं कि ये छोटा आएगा, ठीक है। करके देख सकते हो, आएगा ऋणात्मक है ना, वो जो से छोटा आएगा, तो लिखोगे इसलिए लिखोगे, इसलिए बोलोगे कि x बराबर e उच्चतम का बिंदु है, क्या बोलोगे, x बराबर e बोलोगे स्थानीय, लिखोगे ना स्थानीय, स्थानीय उच्चतम का बिंदु है, उच्चतम का बिंदु है, लिखोगे अतः, अतः x बराबर e पर, ठीक है, फलन का, फलन का उच्चतम मान, उच्चतम मान कितना हो जाएगा, जो फंक्शन दिया था ना, ठीक है, जो फंक्शन दिया था वहां पे x बराबर e रख दो भैया, तो कितना हो जाएगा, e के पावर एक बटा e है, बस, ठीक है, क्योंकि वो स्थानीय उच्चतम का बिंदु मिला तो भैया उच्चतम मान मिलेगा, निकाल लेंगे ऐसे। तो सिंपल सा प्रोसेस था, उम्मीद करेंगे समझ में आया होगा, ठीक है ना, कि अवकलन करना है, प्रथम बार अवकलन करके उसे करना है जीरो के बराबर, जब जीरो के बराबर मिल जाएगा तो उसी पे मान निकालो। देखो सेम सवाल ये भी है, सेम सवाल ये भी, इसे तुम लोग करोगे और आंसर बताओगे कमेंट करके कि इसका आंसर कितना आएगा। इसका तुम्हें बताना है उच्चतम मान, ठीक है, उच्चतम मान और महत्तम मान, ठीक है। इसका जो महत्तम मान है, महत्तम मान कितना आएगा और इसका जो न्यूनतम मान है, न्यूनतम मान कितना आएगा, ये बताना है, ठीक है। करने का स्टेप क्या है, देखो पहला स्टेप, ठीक है, पहला स्टेप क्या है, इसको मानोगे y, इसको y मान के क्या करोगे, dy अपॉन में निकालोगे dx, इसको जीरो के बराबर करके क्या करोगे, x का मान निकालोगे, x का मान निकालोगे। देखो पहला स्टेप तो ये है, पहला स्टेप तो हर बार यही सेम रहेगा कि dy अपॉन में dx निकालेंगे, उसे जीरो के बराबर करके x का मान निकाल लेंगे, ठीक है। अब जब x का मान आ जाएगा तो उसको हम लोग d two y, d two y upon में dx स्क्वायर का मान निकालेंगे, ठीक है, का मान निकालेंगे। और x के जिस मान पर, x के जिस मान पर d टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर क्या होगा, जीरो से छोटा होगा, वो उच्चतम का बिंदु होगा। और जिस बिंदु पर डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर जीरो से बड़ा होगा तो बोलोगे न्यूनतम का बिंदु होगा, फिर उसी पर उसका उच्चतम मान और न्यूनतम मान निकाल लेना। तो पहले क्या करोगे, बिंदु, ठीक है, तो x का मान निकालोगे मतलब तुम्हें बिंदु मिलेगा, x का मान निकालोगे मतलब क्या मिलेगा, बिंदु मिलेगा, ठीक है। तो पहले बिंदु निकाल लो, ठीक है, जब तुमको बिंदु मिल जाएगा तो उस बिंदु का मान डी टू वाई अपॉन में डी एक्स स्क्वायर में रखना है, ठीक है, जो द्वितीय अवकलज है ना उसमें रखना पड़ेगा, रख के तुम्हें देखना पड़ेगा कि वो आ रहा है प्लस में कि माइनस में। अगर आएगा प्लस में तो न्यूनतम मान मिलेगा, अगर आएगा माइनस में तो मिलेगा उच्चतम मान, ठीक है। तो पहले तुम्हें बिंदु पता करना है कि स्थानीय उच्चतम और स्थानीय न्यूनतम का बिंदु कौन सा है भैया, ठीक है। जब वो पता कर लोगे तो लास्ट में X के जिस मान पर वो उच्चतम का बिंदु होगा, वो x बराबर वो मान इसमें रख के उसका उच्चतम मान निकाल लेना, और जिस पे आएगा निम्नतम, उस पर निम्नतम मान निकाल लेना, ठीक है। और जो भी आंसर आएगा, बता देना कितना आंसर आया, ठीक है। और ये बुक का क्वेश्चन है, और एक बार बुक में आंसर मैच कर लेना कि हाँ आंसर सही आएगा कि नहीं, और बिना देखे बिना देखे करना कि बिना देखे हम क्वेश्चन कर रहे हैं ऑकलेज किए, सॉल्व किए, आंसर आया, कमेंट कर देना, उसके बाद बुक से आंसर मैच करना, ठीक है। फिर अगर सही होगा तो सही होगा, और अगर गलत होगा तो देख लेना कि कहाँ पे मिस्टेक हुआ है ना, कि हम सॉल्व कहाँ पे मिस्टेक, मतलब कहाँ पे हम सॉल्व नहीं कर पाए। और इजी क्वेश्चन है, सभी लोग सॉल्व कर लोगे अच्छे से, ठीक है। चलो तो उम्मीद करेंगे सभी लोग क्वेश्चन लगाए होंगे और समझे भी होंगे, और जो लॉजिक बताए होंगे उसको भी अच्छे से मतलब दिमाग में कुछ घुसा होगा तुम लोगों के। अब एक बात फिर से कहेंगे कि कल जब सब लोग आना तो सभी लोग चैप्टर 6 को अच्छे से पढ़ के आना, समझ रहे हो कि नहीं, बहुत अच्छे से बहुत डिटेल से पढ़ के आना। कब लोग, कल हम लोग इसका मोस्ट इंपॉर्टेंट दीर्घ उत्तरीय प्रश्न करेंगे, तो अगर अच्छे से पढ़ के आओगे तभी वो क्वेश्चन कर पाओगे, नहीं तो फिर नहीं कर पाओगे। इसलिए अच्छे से पढ़ के आना। मिलते हैं हम लोग नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है। और वीडियो कैसा लगा सभी लोग जरूर बताना, क्लियर है। चलो तो आज के लिए बस इतना ही, बाय बाय, टाटा ना।